भैया चंदा दीजिए।
चंदा किस चीज़ का?
भैया नवरात्रा दुर्गा पूजा का और किस चीज़ का?
अच्छा अच्छा देते हैं।
नहीं देंगे, जाओ। हाँ नहीं मिलेगा, जाओ।
भैया इस बार ऐसा क्यों बोल रहे हैं आप? हम ही लोग तो अपने संस्कृति को ज़िंदा रखे हुए हैं। ऐसे में आप सपोर्ट नहीं कीजिएगा तो इतना बड़ा बड़ा त्यौहार हम लोग कहाँ से कर पाएँगे?
आप लोग हमें सपोर्ट करते हैं क्या?
भैया मतलब?
मतलब यही कि आप लोग आजकल अपना सारा शॉपिंग तो ऑनलाइन करते हो, तो फिर किस मुंह से हमसे सपोर्ट मांगने आते हो, हमसे चंदा लेने आते हो? लोकल में तो फिर आपका कोई हक नहीं बनता है। जाइए आप लोग अपना चंदा भी उसी ऑनलाइन शॉपिंग वालों और बड़े मॉल वालों से मांगिए।
बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप, क्योंकि चंदा और उधार के वक्त तो हम लोग आ जाते हैं, बाकी शॉपिंग तो आपका ऑनलाइन ही होता है।
ये ऑनलाइन शॉपिंग आप लोग जितना आजकल उछलते हो ना, तो एक बात सुन लीजिए कि लोकल दुकानदार आपकी जितनी मदद करता है ना, उसका एक परसेंट भी ये लोग नहीं कर सकते हैं। ग्राहक और दुकानदार का रिश्ता भूल करके हम लोग आपके हर सुख दुख में साथ रहते हैं। उधार देना हो, पैसा लेट लेना हो, या फिर पैसे नहीं है तो भी चलता है, हम लोग सामान दे देते हैं। लेकिन आप लोग क्या है, हम लोगों का भूल करके बस ऑनलाइन शॉपिंग करने लगे। ये आजकल होम डिलीवरी वालों ने ना लोगों को और भी ज़्यादा आलसी बना दिया है। लोगों को लगता है कि हमारा सामान तो घर आसानी से पहुंच जाता है, हम बाहर क्यों जाएं। लेकिन ऐसा करने से वो भूल रहे हैं कि वो लोग लोगों से और रिश्तों से कटते जा रहे हैं। पहले लोग बाहर खुद ही सामान लेने के लिए निकलते थे तो कई जान पहचान वालों से मुलाकात हो जाती थी, आपसी रिश्ते मजबूत होते थे, दुकानदार से सुख दुख की बातें हो जाती थी, घर परिवार रिश्तों की बातें होती थी। लेकिन आजकल तो भैया आप लोग को बैठे बिठाए सामान चाहिए, वो भी कम दाम में। और ऐसा भी क्या यार, हम लोग किसी को लूट थोड़ी लेते हैं, हम लोग भी तो सिर्फ अपने हक का कमाते हैं, अपने हक का मांगते हैं ना। और उसी दो पैसे से आपको भी पता है कि हमारा घर परिवार चलता है, हम लोग तो फ्री में नहीं दे सकते हैं ना। इतना तो किसी को समझना चाहिए कि दो पैसे कमाने का हमें भी हक है। किसी लोकल दुकान वाले को जानते हो कि वो ना अपने ग्राहक के लिए जितना बन पाए उतना करता है, किसी भी ग्राहक को नाराज नहीं होने देता है, रिश्ता खराब नहीं करता है। उसे ग्राहक की इतनी फिक्र होती है, वो ग्राहक को ही भगवान मानता है। लेकिन आप लोगों को हमसे क्या मतलब? आप लोगों ने तो कभी ये नहीं सोचा होगा कि इसी दुकान से हमारा भी घर परिवार पलता है, दो पैसे कमाने का हमें भी हक है। आप लोग ऑनलाइन शॉपिंग करने लगे। मैं किसी को एक रुपया भी नहीं देने वाला। चलो जाओ यहाँ से। रुको रवि, इनको ग्यारह सौ रुपया दीजिए। ये ग्यारह सौ रुपया सिर्फ अपनी संस्कृति को बचाने के लिए है। और इतना ध्यान आप लोग भी रखिए कि किसी भी त्यौहार की रौनक हम लोकल दुकानदारों की वजह से होती है, ना कि ऑनलाइन शॉपिंग के वालों की वजह से।
दोस्तों याद रखिए, इस दुर्गा पूजा को खरीदारी अपने लोकल दुकानदारों से ही कीजिए, क्योंकि हमारे धर्म और संस्कृति को ज़िंदा रखने में इनका बहुत बड़ा योगदान है चंदा दे करके। और अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं तो फिर चंदा लेने का अधिकार इन लोगों से नहीं है। वीडियो अच्छी लगी है तो पेज को फॉलो ज़रूर कीजिएगा और निशांत पे अपना प्यार बनाए रखिएगा। जय हिंद।